हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel target government post में। बीएड प्रवेश परीक्षा से जुड़ी कोई भी जानकारी और डेली लाइव क्लासें जो होती हैं उनसे जुड़ने के लिए आप लोग जुड़ सकते हैं। नीचे दी गई रेड कलर की सब्सक्राइब बटन दबा करके और बगल में दिए बेल आइकन को ऑल करके प्रेस करके। करंट अफेयर का ये सेशन है, कोविड नाइन्टीन से जुड़े सारे अति महत्वपूर्ण प्रश्न लिए गए हैं जो आपकी परीक्षा के लिए संभावित हैं, आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो चलिए सेशन को शुरू कर लेते हैं। अगर आपको सेशन ये अच्छा लगता है, प्रश्न अच्छे लगते हैं तो सेशन को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चलिए, तो यहाँ पर देखिए वन लाइनर में क्वेश्चन लिए हैं। टॉपिक आपका कोविड नाइन्टीन। पूछा जा सकता है कि कोरोना वायरस की पुष्टि सबसे पहले कहाँ हुई? तो कोरोना वायरस की सबसे पहले पुष्टि दिसंबर 2019 में मध्य चीन के हुबोई, हुबेई प्रांत की जो राजधानी वुहान है, तो यहाँ पर वुहान राजधानी या फिर ये कह सकता है कि शहर में हुई तो वुहान करेंगे। तो हुबेई प्रांत, हुबेई प्रांत की राजधानी वुहान में हुई, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट अगला है डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी आधिकारिक नाम क्या दिया? तो जो डब्ल्यू एच ओ है इसने कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी का जो आधिकारिक नाम दिया वो कोविड नाइन्टीन दिया, और कोविड नाइन्टीन को ही कोरोना वायरस डिसीज़ बोला जाता है। नेक्स्ट, 11 मार्च 2020 को डब्ल्यू एच ओ ने इसे वैश्विक महामारी घोषित की। मतलब पूछा जा सकता है कि डब्ल्यू एच ओ ने कोविड नाइन्टीन को वैश्विक महामारी कब घोषित की? तो 11 मार्च 2020 को की। नेक्स्ट है आपका कोरोना वायरस से मानव शरीर का प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? तो फेफड़ा है। नेक्स्ट है आपका कि भारत में कोरोना वायरस का पहला मामला कहाँ दर्ज किया गया? तो केरल में दर्ज किया गया। नेक्स्ट है लक्षद्वीप एकमात्र ऐसा क्षेत्र है जहाँ इसका कोई भी मामला नहीं आया है। तो आपको ये भी यहाँ पर जानकारी होगी कि लक्षद्वीप एक ऐसा मात्र क्षेत्र है जहाँ पर कोई भी कोरोना का पेशेंट या कोरोना का मामला नहीं आया है। अगला है यहाँ पर कोरोना प्रभावित देशों को वैश्व जो विश्व बैंक है इसने कितना राशि दिया? तो 12 अरब डॉलर कोरोना प्रभावित देशों को विश्व, विश्व बैंक ने इतनी राशि दी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। अगला आपका क्वेश्चन बन सकता है कि देश में कोरोना वायरस के संक्रमण से पहली मौत किस राज्य में हुई? तो यहाँ पर आप क्या करोगे? कर्नाटक में। नेक्स्ट है आपका भारत में कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए <clears throat> महामारी रोग अधिनियम अट्ठारह सौ सत्तानवे लागू किया गया। नेक्स्ट आपका है पीएम नरेंद्र मोदी ने जनता कर्फ्यू लगाने की अपील किस तिथि को की? तो यहाँ पर आपका हो जाता है बाईस मार्च दो, बाईस मार्च दो हज़ार बीस।
अगला प्रश्न बन सकता है, कोरोना वायरस के कारण संपूर्ण भारत में पहला लॉकडाउन जो है ये कब से लगा? ठीक है, कब से लगाया गया, कब से लगा, किस तिथि से लगा? तो 23 मार्च 2020 को प्रथम बार लॉकडाउन लगाया गया। अगला आपका यह है कि कोरोना महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन सा है? कोरोना महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य है हरियाणा। सबसे पहले किस राज्य ने कोरोना वायरस के कारण संपूर्ण कर्फ्यू लगाया? तो पंजाब ने संपूर्ण कर्फ्यू लगाया था कोरोना वायरस के कारण। अगला प्रश्न बन सकता है, कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो राजस्थान है, ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न है सार्क, सार्क देशों के लिए बनाए गए कोविड नाइन्टीन इमरजेंसी फंड में भारत ने कितना योगदान किया? तो यहाँ पर भारत ने 10 मिलियन डॉलर का योगदान दिया है। अब कहेंगे सार्क में कौन-कौन से देश शामिल हैं? तो सार्क में आपका अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, ये देश शामिल हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन के सभी प्रोटोकॉल लागू करने वाला दुनिया का पहला एयरपोर्ट इटली का बन गया, जिसका नाम है फ्यूमिनियो एयरपोर्ट। नेक्स्ट अगले प्रश्न में आएंगे, भारत के पहले कोविड नाइन्टीन वैक्सीन प्राप्तकर्ता का नाम क्या है? जो प्राप्त करता है उनका नाम है मनीष कुमार। क्या नाम है उनका? मनीष कुमार। अगला प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन से संक्रमित होने वाले पहले प्रधानमंत्री कौन हैं? तो ये हैं बोरिस जॉनसन। बोरिस जॉनसन ये कहाँ के प्रधानमंत्री हैं? तो ये ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण टोक्यो ओलंपिक 2020 से किस देश को बाहर निकलना पड़ा? तो यहाँ पर आ जाते हैं इस वाले प्रश्न में। तो यहाँ पर पहला जो देश है वो कनाडा है, ठीक है, जो कि कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप के कारण टोक्यो ओलंपिक 2020 से बाहर होने वाला पहला देश है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, कोविड नाइन्टीन रोगियों के इलाज के लिए भारत का पहला प्लाज्मा बैंक खोला गया कहाँ पर? तो दिल्ली में खोला गया। नेक्स्ट अगले प्रश्न में आएंगे, कोरोना से मुक्त होने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? गोवा। कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने मणिपुर की खुडोल पहल को विश्व के शीर्ष 10 पहलों में शामिल किया है। कोविड नाइन्टीन से मुक्त होने वाला पहला यूरोपीय देश कौन सा है? ये यूरोपीय देश का नाम है स्लोवेनिया। स्लोवेनिया बना है। नेक्स्ट अगले प्रश्न में आएंगे। अगला प्रश्न बन सकता है, कोविड नाइन्टीन परीक्षण टेस्ट की सुविधा वाला भारत का पहला एयरपोर्ट कौन सा बन गया है? तो दिल्ली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा।
अगला है भारत की पहली कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन को भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर तथा भारत बायोटेक ने मिलकर बनाया है इसको। अगला प्रश्न यहाँ से बन सकता है, कोरोना वैक्सीन का पहला मानव ट्रायल कहाँ पर शुरू हुआ? तो ये अमेरिका में शुरू हुआ। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, कोरोना का टीका विकसित करने का दावा करने वाला पहला देश कौन बन गया है? रूस। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो परीक्षा के लिए संभावित प्रश्न हैं और आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। एक बार इनको फिर से रिवीजन कर लीजिएगा और मैं पीडीएफ इसका दे दूंगा तो पीडीएफ से भी आप लोग इसको रिवाइज़ कर सकते हैं। अगर आपको सेशन पसंद आया है तो सेशन को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। इसी प्रकार से आपको वीडियो के माध्यम से सारे जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं वो करवा दिए जाएंगे जो कि एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे। जय हिंद।